मुझ ढू हैंग हालो फ्रेंद्स वल्कम टो माइ यू टुटुक चैनल एवट इस ट्ड़िए टूरी एडिया तो फ्रेंड जीसा कि आप लोग जान प्राइम बेस्ट किये हुए हम वीडियो को करते हैं इस्टार्ट चलिए तो हमें स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज प्रस्नावली 2.1 अब देखे यहां लिखा हुआ है एक में नीचे दिये गए कथन सत्थ है या असत्थ कारण के साथ अपने उत्तर दिजिए तो जैसा कि पहला जो कोश्चन है वो कर रहा है कि परतेक और परिमे संख्या एक वास्तविक संख्या होती है सबसे पहले यह समझे कि वास्तविक संख्या कहते किसको हैं वास्तविक संख्या मतलब वैसी संख्या जिसमें परिमे भी हो और अपरिमे हो अर्था परिमे तथा अपरिमे संख्याओं के समुह को वास्तविक संख्या कहते हैं तो जब परिमे और आपरिमे परिमे और आपरिमे दोनों संख्या उसमें सम्मिलित हैं तो वास्तविक संख्या हो गई तो वही यहां का गया कि परते एक आपरिमे संख्या एक वास्तविक संख्या होती है तो होगा क्या सत्त होगा किया होगा सत्त हो थीक़ है सत्त है क्योंकि क्योंकि कि कि हम जानते हैं कि पर्यमें और अपरी में संख्या का जो समू है वही वास्तविक संख्या करा लाता है ठीक है तो क्योंकि परी में और आपरी में संख्याओं का समुह वास्तविक संख्या कहलाता है वास्तविक संख्या कहलाता है परी में परी में कहने का मतलब हुआ जो और पर्रीमें का मतलब गए लुके नहीं हो टिक्स тут एफ की अगर आप पिछले next question की तरफ दूसरा question कर रहा है कि संख्या रेखा का परतेक बिंदू root m के रूप का होता है जहां m1 प्राकिर्ट संख्या है सबसे पहले ये समझें कि संख्या रेखा पर जो है ये आपका संख्या रेखा हो गया ये सुन हो गया सुन के जब हम इस तरह चलेंगे, तो यह हमारा पलस हो जाएगा, ठीक है, यह यहनि राइट साइट, और जैसे इसमें लेफ्ट साइट आएंगे, तो यह हमारा माइनस हो जाएगा, ठीक है, अब आप ध्यान से देखिए, कि संख्या रेखा पर जो है वो रिनात्मक और धनात्मक दोनों संख्या होती है लेकिन परतेख बिंदू पर यह जो परतेख बिंदू है ठीक है परतेख बिंदू पर परतेक बिंदू पर जो है वो आपका कहा गया है कि रूट एम यानि की वर्गमूल रूट एम का मतलब क्या हुआ कि परतेक बिंदू पर एक वर्गमूल हो यानि रूट एम का मतलब क्या हुआ वर्गमूल हो जो की संभब नहीं क्योंकि आप ध्यान से देखेंगे कि इसका तो हम रूट 1 कर देंगे रूट 1 करेंगे तो इसका रिजल्ट आ जाएगा ठीक है यह प्राकिर्ट संख्या हो गया लेकिन जब हम यहां रूट 2 करेंगे तो क्या यह प्राकिर्ट संख्या होगा नहीं हो पाएगा ठीक है और रूट 3 करेंगे तो यह होगा नहीं होगा तो परते एक बिंदू पर जो है वो एक रूट में जो है रूट में संख्या और दूसरा नमबर की वो प्राकिट संख्या हो यह संभब नहीं है तो हम लेख सकते हैं कि संख्या रेखा पर हम लेख सकते हैं तो संख्या कि ये तो क्या हो जाइगा ? सब्स पहले तो ये असत हो जाऊ जाँगा ? क्या हो जाऊब चाल kisma परी उसे संख्या रेखा । संख्या रेखा पर धनात्मक तथा रिनात्मक तथा रिनात्मक दोनों संख्या होती है दोनों संख्या होती है तो इसलिए परतेक बिंदू पर एक वर्गमूल हो संभब नहीं है परतेक बिंदू पर परतेक बिंदू पर एक वर्गमूल हो वर्गमूल हो संभब नहीं तो यह चीज नहीं हो सकता तो यह क्या है आपका असत्त हो जाएगा ठीक है चलिए आप हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट कोश्चन की तरफ चलिए तो तिसरा कोश्चन में आपको कहा गया है कि परतेक वास्तविक संख्या एक और परी में संख्या होती है तो यह आपका असत्त हो जाएगा क्या होगा असत्त अब क्यों होगा असे समझें आँ यहां पर आपका फ yourselves का इंदर ऑो फ्रजीं क्यों होकरी में बारे को कि अब जो है वास्तविक संख्या के अंदर जितने भी संख्या है तो क्या वो सिफ आपर में ही होगा नहीं यह गलत हो जागा यह होगा आपका असत्त हो जागा क्योंकि उसमें पर में भी होता है जैसे आपको हम बता दें कि आप जैसे ले लिजिए कि दो ये परिमे संख्या है और वास्तविक संख्या भी है उसके बाद आपको बता दें कि मान की चले हम कहीं पर लिख दिये रूट नाइन तो ये क्या हो जागा थ्री तो ये क्या है परिमे संख्या और वास्तविक संख्या है वो आपका आपरी में संख्या नहीं होगा ठीक है तो लिखेंगे कि असत क्योंकि क्योंकि सिंपल सा ले लेजिए एक एक जामपल क्योंकि मान लेजिए कि 5 5 क्या है यह तो आपका वास्तविक संख्या है क्या है वास्तविक संख्या है संख्या है वास्तविक संख्या है क्या वास्तविक संख्या है तो क्या यह आपड़ी में संख्या है नहीं है तो लिखेंगे कि क्योंकि पांच वास्तविक संख्या है आपड़ी में नहीं और परी में नहीं ठीक है यह हो जागा इस कुशन का एंसर ठीक है तो आसा करते हैं कि आप समझ गया होंगे तो बढ़ते हैं नेक्स्ट कुशन की तरफ चलिए अगरा कुशन है कि क्या सभी धनात्मक पुर्णांकों के वर्गमूल आपरी में होती है या दि को दे दे कि रूट अंडर वन इसका वर्गमूल करेंगे तो वन हूँ उसके बाद रूट अंडर फोर इसका टू हो जाएगा रूट अंडर नाइन क्या हो गया थिरी हो गया तो आप क्या देख रहे हैं कि इसके अंदर तो धनात्मक पुर्णांग है धनात्मक पुर्णांग है और यह हमारा जो है वो इसका वर्गमूल भी हो रहा है सबका क्या हो रहा है वर्गमूल हो रहा है तो कहा गया कि क्या सभी धनात्मा पुर्णांग के वर्गमूल आपड़ी में होता है तो नहीं होता है यदि नहीं तो एक संख्या के वर्गमूल का उदाहरन देजिए तो आपके सामने उदाहरन बहुत सारे हैं देखिए जो भी संख्या का हम वर्गमूल निकाल ला है वो क्या आपड़ी में संख्य येस अब भी परिमेस क्या है स्थीर में उसके बार हम अगर कहें तो अगर 25 ले ले तो ये-8 हो गिया यह भी हमारा परिमेस क्या है चुछ correlation थिम्हस क्so नहीं और एक्जाम्पल यह आपका हो गया एक्जाम्पल हो गया ठीक है तो आसा करते हैं यह बात आपको समझने आ गई होगी चलिए अब हम बढ़ेंगे नेक्स्ट कोश्चन की तरफ चलिए तीसरा कोश्चन है कि दिखाइए कि संख्या रेखा पर रूट फाइब को किस प्रकार्नी रूपित किया जा सकता है अब हम लोग जो है वो संख्या रेखा पर जो है वो रूट फाइब को परदर्सित करेंगे तो आप ध्यान से दिखेंगे बहुत सरल है ठीक है सबसे पहले हम क्या करेंगे एक संख्या रेखा ख और यह हमारा हो गया सुन उसके बाद एक दो दो लेंगे ठीक है एक और दो इसके बाद क्या करेंगे कि दो पर एक सेंटीमीटर का लंब डालेंगे जैसे देखिए दो पर क्या करेंगे एक सेंटीमीटर एक सेंटीमीटर से अधिक नहीं लेना है एक सेंटीमीटर ठीक है यह हमारा हो गया एक सेंटीमीटर कितना हो गया एक सेंटीमीटर और यहां से यहां से यहां हो गया कितना दो ठीक है दो हो गया अब हमको क्या करना है सुनने से जो है हम इसको मिला देंगे यानि एक सम कों तिर्भोर बनाइंगे जिसको राइट एंगल ट्रैंगल बोलते हैं सम कों तिर्भोर बनाएंगे इस तरह से knocked कि देख रहे हैं आफ इस तरह से बनालेंगे तो ये हमारा 2 है 1 है तो ये हो जाएगा आपका रूट 5 ये क्या होगा, रूट 5 हो जाएगा टिक है, रूट 5 अब मेरा जो रूट 5 है, वो संख्यारिखा पर कहां पर प्रदर्सीत होगा तो सबसे पहले हम करेंगे कि चलिए नाम दे देते हैं ये हमारा हो गया A, ये हो गया B और ये हो गया C तो एक बात आप ध्यान रखिए कि जितना हमारा A, B है उतना ही बरा हमारा होगा A, C ठीक है जितना A, B है उतना बरा क्या होगा? A, C होगा तो आपको क्या करना है कि प्रकार लेना है क्या करना है प्रकार ले लेना है और यहां पे रखना है प्रकार का नोक और यहां पे रखना है पैंसिल ठीक है इसी के हिसाब से यहां पे आपको इस तरह से एक रेखा इस तरह से खीच देना खिचने के बाद क्या होगा ये वला भाग होगा हमारा थ condemn रखेंगे ये नहीं ये वला भाग होगा सी होगा ये ही हमारा यहां पो बनेगा रूट फाइब तो सबसे पहले क्या करना है आपको एक नंबर लाइन खिचना है संख्या रेखा खिचना है और उसमें दो सेंटीमीटर लेना है कितना लेना है दो सेंटीमीटर और दो सेंटीमीटर के सामने जो है एक 90 डिगरी का कौन बनाना है यहाँ पर ठीक है 90 डिगरी का कौन बनाना है कौन बनाने के बाद एक सेंटीमीटर लंब लेना है कितना लेना है एक सेंटीमीटर जब एक सेंटीमीटर लंब खिचने के बाद आप सुनने से इस बिंदु तक जो है एक रेखा खिचेंगे तो यह हमारा नीचे वाला अधार हो गया यह लंब हो गया यह कर्ण हो गया तो यह दोनों के हिसाब से जो है हमारा यह रूट फाइब होगा अचलिए इसको हम प्रूफ करके देखते हैं सही में यह रूट फाइब होगा या नहीं तो जैसा कि हम लोग जानते हैं पाइथा गोरस प्रमे पाइथा गोरस के प्रमे से हम देखेंगे कि यह आधार है यह लंब है यह कर्ण है तो कर्ण का स्कॉाइर बराबर लंब का स्कॉाइर पलस आधार का स्कॉाइर तो कर्ण का स्कॉाइर बराबर हो जाएगा लंब देखिए लंब आपके पास कितना है वन है तो वन का स्कॉाइर पलस आधार कितना है दो है तो दो का तो आप क्या देख रहे हैं कि कर्ण का स्कॉाइर बराबर 1 का स्कॉाइर 1 हो गया पलस 2 का स्कॉाइर कितना हो गया 4 हो गया तो यह हमारे पास आगया 5 इधर है क्या कर्ण का स्कॉाइर अब जब square को हम right side में लेके आएंगे बराबर के दाहिने side में तो यह root में बतल जाएगा तो कर्न बराबर हो जाएगा root under 5 जो कि आप यहां देख रहे हैं थीक है देख रहे हैं यह हमारा कर्न हो गया तो आपको proof भी गया कि यह हमारा root 5 है और यह जो हम यहां से यहां जो परकार रखे हैं इसको माप लेंगे इस तरह से इसे माप करके यहां ऐसे लाइन खिज देंगे ऐसे ठीक है तो हमारा यह सी बाला जो बिंदू है यह सी बाला यही हमारा क्या होगा रूट फाइब हो जाए तो यह लाइन जो हमारा किसका हो गय वीडियो में वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद अगर अभी तक आप चैनल के सब्सक्राइब नहीं किये तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह के वीडियो पाने के लिए